Jay Jay Shri Radhe साथियों, आज हम आप ले, को लेकर आए हैं bairu baba के मंदिर में। ये आप देख रहे हैं, ये काफ़ी टीले नुमा पर बहुत ही ऊंचा एक मंदिर है और जिसका नाम है bairu baba. तो इनकी जो कथा है उसका वृत्तांत हम आपको ऊपर चल के बताते हैं। पहले हम आपको यहाँ का मंदिर का जो प्रांगण है वो काफ़ी ऊंचा है और ये जो स्थान है ये श्री यमुना जी के किनारे पर है और ये पड़ता है माटवन में। अब माटवन आप देख रहे हैं, ये सामने एक मंदिर है और बिल्कुल यहीं पर एक मंदिर और है, ये हनुमान जी का मंदिर है। अब हम पहले आपको यहाँ के जो सामने वाले मंदिर हैं उनको दिखाते हैं, उनके पास आपको लेकर चलते हैं। और यहाँ की अद्भुत ये देखें, ये है बगलामुखी, ये बगलामुखी माता का मंदिर है और इसी बगलामुखी माता के हम आपको अभी दर्शन कराते हैं। ये देखें आप, श्री बगलामुखी नमः, जय हो बगलामुखी माता की जय। ये देखें आप कितने अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर बगलामुखी माता के कर रहे हैं। ये देखें बहुत ही अद्भुत आप देख रहे हैं कितने अद्भुत यहाँ पर दर्शन हैं। और यहाँ पर देखें ये किस प्रकार के हनुमान जी भी यहाँ पर विराजमान हैं। बहुत ही अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर माता जी के कर रहे हैं, माता बगलामुखी के अद्भुत दर्शन हैं। अब हम आपको लेकर चलते हैं bairu baba का मंदिर और उससे पहले यहाँ पर एक मंदिर और है, उसके भी अद्भुत दर्शन आपको हम कराते हैं। ये देखें, ये कृष्ण जी के बहुत ही अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर कर रहे हैं। ये देखें, जय हो राधा कृष्ण, ये बहुत ही अद्भुत दर्शन है। ये आप देख रहे हैं कितने अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर श्री कृष्ण और राधा जी के बहुत ही अद्भुत दर्शन कर रहे हैं। और यहाँ पर जो bairu baba के दर्शन हैं वो यहाँ पर ऊपर हैं। यहाँ काफ़ी ऊंचाई पर चढ़कर वो टीले नुमा जो स्थान आप देख रहे हैं उसी जगह पर ये मंदिर है और हम वहीं पहुंचकर आपको वहाँ के भी अद्भुत दर्शन कराते हैं। अब हम आपको लेके चलते हैं संकट मोचन हनुमान मंदिर। ये देखें आप, ये संकट मोचन हनुमान मंदिर है, बहुत ही अद्भुत ये मंदिर है और इस संकट मोचन हनुमान के भी दर्शन कराते हैं और फिर आपको लेकर चलते हैं ऊपर bairu baba के दर्शनों के लिए। ये देखें हनुमान जी के कितने अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर कर रहे हैं। ये देखें बहुत ही अद्भुत दर्शन। जय हो हनुमान जी, जय हो, जय हो, जय हो वीर हनुमान, जय हो बजरंग बली की जय। अब हम आपको लेकर चलते हैं उसी स्थान पर जहाँ पर bairu baba विराजमान हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कितना ये अद्भुत स्थान है। अब हम लेकर चले, आप भी हमारे साथ।
ये देखें आप, बहुत ही अद्भुत ये स्थान है और इसके हम आपको संपूर्ण दर्शन करा रहे हैं यहाँ पर। ये देखें, यही bhairo baba का जो मंदिर है वो काफ़ी ऊंचाई पर है और इसी ऊंचाई पर हम चल के आपको यहाँ के संपूर्ण दर्शन कराते हैं। तो हम आपको लेकर चलते हैं bairu baba के मंदिर में ऊपर की तरफ। और ये अभी हमने आपको यहाँ पर दर्शन कराए थे हनुमान जी के। ये जो आप ईंटें देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल ही अलग प्रकार की हैं। ये मंदिर ही बिल्कुल अलग तरीके का है। ये आप देख रहे हैं कितनी अद्भुत ये इसकी चढ़ाई है, इस पर लोग भी चढ़ जाते हैं। और हम आपको लेकर चलते हैं अब इन सीढ़ियों के मार्ग पर होकर। और जिस जो सीढ़ियाँ हैं ना, ये भी काफ़ी ऊंची ऊंची हैं। ये देखिए इनकी कितनी ऊंचाई है। इन पर चढ़ने में हालत ख़राब हो जाती है वैसे तो, लेकिन बाबा की कृपा है, यहाँ पर हम चढ़ते हैं और आप लोगों को दर्शन आगे के कराते हैं। तो अब हम आपको ले आए हैं bhairo baba mandir के ऊपर के प्रांगण में। ये आप देख रहे हैं, इन्हीं सीढ़ियों के मार्ग से हम यहाँ पर ऊपर चढ़ के आए हैं। और यहाँ का जो मौसम है बहुत ही अद्भुत और बहुत ही शानदार यहाँ का मौसम है। यहाँ पर श्री यमुना महारानी जी हमारे बिल्कुल पास में ही बह रही हैं। और ये आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल माट क्षेत्र में पड़ता है। ये आप सामने देखेंगे तो ये माट गांव है और यहीं पर माट में जैसे ही आप घुसेंगे तो यहीं से ये रास्ता आ रहा है यहाँ bairu baba mandir के लिए। और अब हम आपको दिखाते हैं श्री यमुना जी को बिल्कुल पास से, और फिर हम आपको लेकर चलते हैं bairu baba के मंदिर में। ये देखें आप श्री यमुना जी के कितने अद्भुत दर्शन। और ऐसे यहाँ पर मौसम जो है ना, वो बहुत ही अद्भुत और शांति भरा हुआ है। यहाँ पर ये देख रहे हैं, यहाँ पर गौ माँ की सेवा की जाती है। ये गौशाला है, ये काफी बड़ी गौशाला है। और वो सामने आप देख रहे हैं श्री यमुना जी। ये देखें, ये देखिए, ये देखें, यही यमुना महारानी है यहीं पर हमारे। और आप ये देख रहे हैं कितना अद्भुत ये दृश्य यहाँ पर है। और अब हम आपको मंदिर की परिक्रमा कराने के बाद लेके चलते हैं bairu baba के मंदिर में। जय bairu baba, जय हो bairu baba की। और ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये नाद चढ़ाने की परंपरा है। और ये आप जो वृक्ष देख रहे हैं ना, ये बहुत ही अद्भुत वृक्ष है। ये देखें, ऐसे ही जो वृक्ष हैं ये आपको यहाँ ब्रज में ही देखने को मिलती हैं। ये देखें आप, ये देखिए आप कितना ये अद्भुत वृक्ष है। ये बिल्कुल खोखला हो रखा है, लेकिन आज भी इस पर पूरी हरियाली है। ये आप देख रहे हैं कितना अद्भुत यहाँ का जो नज़ारा है वो बहुत ही अद्भुत है। और ये आप देखें कितना बड़ा ये वृक्ष है। अब हम आपको लेकर चल लेकर चलते हैं bhairo baba के मंदिर में। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं, यही bhairo baba का अद्भुत मंदिर है। ये देखिए, जय हो bairu baba की। ये देखिए आप, ये हैं bairu baba के बहुत ही अद्भुत दर्शन। ये देखें आप, ये बिल्कुल आपको इस प्रकार से लग रहे होंगे जैसे आप महादेव के आपने दर्शन किए हों। यहाँ पर ये देखें कितने अद्भुत दर्शन हैं। अब ये देखें यहाँ पर इनको महादेव की तरह से स्नान करा देते हैं लोग। ये देखें कितने अद्भुत दर्शन हैं। जय हो bairu baba की। ये देखें यहाँ पर किस प्रकार से अद्भुत यहाँ की जो लीला है वो इस प्रकार से है कि यहाँ पर नाद चढ़ाई जाती हैं और नाद भी इसी प्रकार से चढ़ाई जाती हैं जैसे इनको कहते हैं कि जिनकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है वो यहाँ पर नाद चढ़ाते हैं। और नाद किस प्रकार की होती हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए आप, ये नाद होती हैं यहाँ पर। ये इसी नाद को यहाँ पर जितने भी जो लोग होते हैं वो इसी नाद को यहाँ चढ़ाते हैं और बाबा की कृपा प्राप्त करते हैं। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ का बहुत ही अद्भुत नज़ारा है। यहाँ पर जैसे ही हम महाराज जी से मुलाकात करने के लिए आए तो हमें पता चला कि वो समाधि में व्यस्त रहते हैं। ये देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है श्री राधा समाधि में हैं, कृपया परेशान ना करें। अब हम आपने यहाँ के अद्भुत दर्शन किए और ये वीडियो एक और यहाँ पर वृक्ष दिखाते हैं। ये देखिए कितने अद्भुत तो ये हमारे ब्रज में ही इस तरीके के वृक्ष पाए जाते हैं। ये देखें यहाँ पर कितना अद्भुत ये वृक्ष है। ये देखिए आप, ये पीलू के वृक्ष हैं, पदम कदम के, और ये जो ऐसे वृक्ष हैं ये ब्रज में ही देखने को मिलते हैं। ये आप देख रहे हैं बहुत ही अद्भुत ये वृक्ष हैं। ये देखिए कितने अद्भुत ये और कितने प्राचीन वृक्ष हैं। ये देख रहे हैं आप, ये इस प्रकार के वृक्ष हैं। अब हम इस वृक्ष के नीचे हैं, आप ये देख रहे हैं जैसे ज़्यादातर हमारे ब्रज में जो वृक्ष पाए जाते हैं वो इस प्रकार से पाए जाते हैं कि जैसे पेड़ ऊपर की तरफ उठता है, लेकिन ये पेड़ आप देखें ये इसका तना है। ये देखिए कितना ये जैसे ही ये ऊपर नहीं गया ये नीचे की तरफ जा रहा है। ये देखें कितना अद्भुत ये वृक्ष है। इस पर बच्चे यहाँ पर बैठकर झूलते हैं। ये देखें आप किस प्रकार का ये जो वृक्ष है, यहीं पर कृष्ण जी की तरह बच्चे बैठ जाते हैं यहाँ पर। ये देखें आप, और अब हम इस वृक्ष के बाहर निकल के आते हैं और बाहर से भी आपको यहाँ के वृक्ष के अद्भुत दर्शन कराते हैं। ये देखें आप, बहुत ही अद्भुत ये स्थान है। यहाँ पर बहुत ही ये रमणीय स्थान है। यहाँ के दर्शन आज हमने आपको कराए और आपने ये वीडियो अंत तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय जय श्री राधे, बांके बिहारी लाल की जय। आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे बाकी और लोग भी इस प्रकार के अद्भुत दर्शनों के आनंद ले सकें और ब्रज।